हेलो बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक का एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है earthing ऑफ Parallel Plates। अब जब भी earthing की बात आती है तो इलेक्ट्रोस्टैट में हमें जनरली दो तरह के क्वेश्चंस मिलते हैं। एक वो होते हैं जो earthing ऑफ स्फेरिकल कंडक्टर से रिलेटेड होते हैं और दूसरे क्वेश्चन इन्हीं Parallel Plates की earthing से रिलेटेड होते हैं। अब इन दोनों तरह के क्वेश्चन में earthing का नाम सुनते ही बच्चों के मन में डर आने लगता है कि earthing के क्वेश्चन में क्या करें। स्फेरिकल कंडक्टर में फिर भी हम फॉर्मूला यूज करके फॉर्मूला बेस्ड इसमें हम क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं, लेकिन जब Parallel Plates की बात आती है तो बच-, बच्चों को यह समझ में नहीं आता है कि हमें कैसे प्रोसीड करना है। तो चलिए आज हम आपके इसी डर को, अ, दूर करते हुए इस टॉपिक को बहुत ही सिंपल और इंटरेस्टिंग मैनर में समझते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले Parallel Plates की earthing को समझने के लिए हमें earthing के बेसिक प्रिंसिपल को समझना होगा। तो इसमें अगर मैं बात करूं प्रिंसिपल ऑफ earthing की, तो इसमें हमें कुछ पॉइंट्स को समझना है। सबसे पहली बात ये कि earthing का मतलब क्या होता है। Earthing का मतलब होता है किसी भी कंडक्टर को जब अर्थ से या ग्राउंड से कनेक्ट कर दिया जाए तो उस प्रोसेस को हम earthing बोलते हैं। इसके बाद हम देखते हैं अर्थ के बारे में। अर्थ की कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं जिसको हम देखेंगे। Earth is considered to be very large spherical conductor. Earth को हम एक बहुत लार्ज स्फेरिकल कंडक्टर मानते हैं। ये इसमें पहला पॉइंट होता है जो हमें ध्यान में रखना है। दूसरा पॉइंट यहां पर हम देख सकते हैं, it can be assume that any charge given to earth does not change its potential significantly. इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि अर्थ की, अर्थ के सरफेस पर हम कितना भी चार्ज दे दें उसका पोटेंशियल नहीं बदलता है, मींस इसका पोटेंशियल कांस्टेंट रहता है। इसको थोड़ा सा और अच्छे समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल, पोटेंशियल क्यों बदलता है? लेट्स से कि हमारे पास दो स्फेरिकल कंडक्टर्स हैं और इसको हमने कनेक्ट कर दिया। इसका मतलब कि, अ, एक स्फीयर से दूसरी स्फीयर में अगर दोनों का पोटेंशियल डिफरेंट है तो एक स्फीयर से दूसरे स्फीयर में चार्ज ट्रांसफर होंगे, जिससे कि दोनों के पोटेंशियल बदलेंगे। इसका मतलब दोनों पर चार्ज बदलेंगे। लेकिन अर्थ के केस में ऐसा नहीं होता है। अगर मैंने किसी कंडक्टर को मैंने अगर अर्थ से कनेक्ट किया तो अगर अर्थ का पोटेंशियल मैं वीई मान लूं तो इसका पोटेंशियल वी ही, ही रह जाता है, इसमें कोई चेंज नहीं होता। क्लियर है? इसके बाद से एक और इंपॉर्टेंट बात देखते हैं, वो ये है कि for any practical equipment in lab, मतलब अर्थ पे कोई भी हम प्रैक्टिकल इक्विपमेंट देखते हैं, the earth can be taken as infinitely large. Means earth का रेडियस बहुत बड़ा होता है तो अर्थ को हम इनफाइनाइटली लार्ज ले सकते हैं। And ये चूंकि अर्थ बहुत लार्ज है तो अगर हम इमेजिन करें कि इस कंडक्टर से अर्थ की ओर चार्ज ट्रांसफर हो रहा है, दैट मींस छोटे रेडियस पर जो चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड था अब वो बड़े सरफेस पर डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, मतलब चार्ज काफी लार्ज सेपरेशन पर एक दूसरे से हो जाएंगे, जिसकी वजह से हम ये बोल सकते हैं कि चार्ज इनफाइनाइट पर गए। दैट मींस कि ये जो अर्थ है इसको हम इनफाइनाइट की तरह ट्रीट कर सकते हैं और इसी वजह से हम अर्थ के पोटेंशियल को जीरो ले लेते हैं। आई थिंक ये पॉइंट आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा, क्योंकि यही पूरी earthing की बैकबोन होती है। इसके बाद से देखते हैं, यहां पर एक और पॉइंट है हमारे पास, when a conductor is connected to earth using wire, charge flow till their potential becomes equal. इसमें कौन सी नई बात है? जैसे हमने पीछे देखा कि दो कंडक्टर को अगर हम कनेक्ट करते हैं तो वहां पर एक से दूसरे की तरफ ट्रांस, चार्ज ट्रांसफर होता है। ये तब तक होता है जब तक उनका पोटेंशियल बराबर नहीं होता है। लेकिन अर्थ के केस में क्या होता है? अर्थ के केस में अगर मैंने किसी स्फेरिकल कंडक्टर को ये अर्थ से जोड़ दिया तो यहां पर चार्ज अर्थ से कंडक्टर की तरफ या कंडक्टर से अर्थ की तरफ तब तक ट्रांसफर होगा जब तक कि इसका पोटेंशियल वीई अर्थ के बराबर नहीं हो जाता है। और अर्थ का पोटेंशियल जीरो हमने अज्यूम किया तो इन स्फेरिकल कंडक्टर्स के केस में वो जीरो के बराबर होना चाहिए। आई थिंक ये बात भी आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। इट मींस कि अर्थ को हम ऐसा मान सकते हैं कि एक ऐसी बॉडी है जिसका पोटेंशियल जीरो है due to its large size. इसके बाद से नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि ये जो पूरा प्रोसेस होता है, पूरा ये जो खेल चलता है चार्ज ट्रांसफर का, इसमें अगर हम इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड का वर्क डन देखें तो उसका कैसे वर्क डन होता है और वो क्या रोल प्ले करता है इन सब प्रोसेस में। तो इलेक्ट्रिक फील्ड जो होता है वो पॉजिटिव वर्क डन करता है। Positive work done that means कि अगर यहां से यहां चार्ज ट्रांसफर हो रहा है, दैट मींस इलेक्ट्रिक फील्ड इस चार्ज को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट का तरफ ले जा रही है और इसका work done by electric field क्या होता है, ये ग्रेटर देन जीरो होता है। अब इलेक्ट्रिक फील्ड कैसी, इलेक्ट्रिक फील्ड कैसा फील्ड है, तो ये कंजर्वेटिव फील्ड है। अच्छा, कंजर्वेटिव फील्ड में किसी भी फोर्स का जो वर्क डन होता है वो हम लिख सकते हैं डब्ल्यू कंजर्वेटिव, ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है डब्ल्यू कंजर्वेटिव फोर्स जिसको कि इलेक्ट्रिक फील्ड बोल सकते हैं, इसको हम माइनस ऑफ डेल्टा यू लिख सकते हैं। It is negative of change of potential energy. तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं, इसको लिख सकता हूं U initial minus U final, because delta U is U final minus U initial. अच्छा, अब ये जो वर्क डन है मुझे ग्रेटर देन जीरो चाहिए, इसका मतलब कि यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड का work done greater than zero means कि यहां पर U initial is greater than U final.
इसका मतलब जो सिस्टम की इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी है वो फाइनल से कम होगी। ये बात भी अच्छे से हमें समझ में आना चाहिए। इसके बाद से यही पॉइंट्स को हमें एक्सप्लेन किया गया है यहाँ पर, तो हम देख सकते हैं U final minus U initial is less than zero. अब यहाँ पर एक और पॉइंट देखते हैं, whenever charges flow such that energy of system decreases. इस बात को मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूं, ये कैसे सिस्टम की एनर्जी को घटाता है। हमने देख लिया कि यू फाइनल बड़ा है और U initial, U, U final इसमें छोटा है और यू इनिशियल क्या है वो बड़ा है। अब इसमें आगे बढ़ते हैं। अब इसको हम Parallel Plates के केस में लेके समझते हैं कि Parallel Plates के केस में किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। अब Parallel Plates के केस में कुछ चीजें हैं जो कि स्फेरिकल कंडक्टर से डिफरेंट हैं, वो क्या है उसको देखेंगे। जैसे कि हमने पीछे की स्लाइड्स में देखा कि किसी भी फाइनाइट इक्विपमेंट के लिए, किसी भी फाइनाइट चार्ज बॉडी के लिए हम अर्थ के पोटेंशियल को जीरो ले लेते हैं। लेकिन जब हम प्लेट्स की बात करते हैं तो प्लेट्स एक, प्लेट्स को हम इनफाइनाइट प्लेट मानते हैं। जैसे हमारे पास ये प्लेट है तो इसको हम हमेशा इनफाइनाइट प्लेट की तरह ट्रीट करेंगे। इसी तरह से हमारे पास जो लाइन चार्जेस होते हैं, इस पर अगर ये इनफाइनाइट लॉन्ग चार्ज्ड वायर है, इसको भी इनफाइनाइट की तरह ट्रीट करेंगे। अब इसके लिए इन दोनों सिस्टम्स के लिए हम ये नहीं बोल सकते हैं कि यहाँ पर जो अर्थ है, अगर प्लेट को अर्थ से कनेक्ट कर दिया जाए तो इसका पोटेंशियल जीरो हो जाएगा। बिकॉज हम अगर ये बोलें कि इसके लिए इनफाइनाइट का पोटेंशियल जीरो है, ये कहना ठीक नहीं है, बिकॉज ये खुद ही इनफाइनाइट है और फिर इनफाइनाइट को इनफाइनाइट से कंपेयर करें, मतलब फिर इनफाइनाइट को रेफरेंस ले, तो इससे बात नहीं बनेगी। यही डिफरेंस होता है Parallel Plates के केस में और स्फेरिकल कंडक्टर के केस में। तो यहाँ पर हम ये नहीं बोल सकते हैं कि इसको अगर हम कनेक्ट करें तो इनफाइनाइट अर्थ को इनफाइनाइट मानते हुए उसका हम पोटेंशियल जीरो कर दें। तो फिर आखिर किस मेथड से ऐसे सवालों को सॉल्व करते हैं? तो यहाँ पर कुछ एनर्जी के पर्सपेक्टिव होते हैं, जो हमने एनर्जी अभी पीछे देखा उन्हीं चीजों को हम फिर से देखेंगे कि इस केस में कैसे यूज करेंगे। तो यहाँ पर देखते हैं एनर्जी डेंसिटी। एनर्जी डेंसिटी की बात करें तो energy density directly proportional to E square होता है। दैट मींस हम फॉर्मूला जानते हैं energy density is equal to half epsilon naught E का स्क्वायर। तो ये ई स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, मतलब एक बात समझ में आई, जितनी ज्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड उतनी ज्यादा एनर्जी डेंसिटी और उतनी ज्यादा stored energy in the form of electric field.
इसके बाद से हम देखेंगे कि एक्चुअल charge distribution कैसे होगा। तो the actual charge distribution will generally be one for which the total amount of energy shared in electric field is minimized. अरे भाई यही बात तो हम करते आ रहे हैं कि जो बाद की पोटेंशियल एनर्जी है वो पहले से कम होना चाहिए। मतलब इन प्लेट्स में इन्हीं, इन्हीं बातों का ध्यान रखेंगे, इसी कॉन्सेप्ट को यूज करते हुए कि उस प्लेट से अर्थ पर या अर्थ से प्लेट पे चाहे जितना भी चार्ज ट्रांसफर करना पड़े वो इस तरह से होता है कि इसका एनर्जी, इस सिस्टम का एनर्जी मिनिमम हो जाए। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां पर अगला पॉइंट देखेंगे, a plate connected to ground can take whatever charge is most convenient to minimising energy in electric field. Same वही चीज कि प्लेट कुछ भी चार्ज ले सकता है to minimise energy in the form of electric field. मतलब कुल मिला के इसमें, इसमें हमें कंक्लूजन ये निकालना है कि इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड एनर्जी घटानी है, अपनी को इलेक्ट्रिक फील्ड को कम करना। अब इसके बाद से इसमें अगर हम आगे बढ़ें तो इसको हम एक सिंपल एग्जांपल से समझेंगे। इसमें हम और भी एग्जांपल्स लेंगे। सबसे पहले बेसिक एग्जांपल्स लेंगे जिसमें ये हमारे पास आइसोलेटेड प्लेट है। ये आइसोलेटेड प्लेट है। आइसोलेटेड प्लेट के केस में क्या होगा, इसका ये इसका थ्री डी व्यू है और इसको इसका मैं फ्रंट व्यू बना लिया। इस पर अगर सपोज करें कि हमारा चार्ज जीरो है, अगर हम थोड़ा सा याद करें कि आइसोलेटेड स्फेरिकल कंडक्टर के केस में क्या होता है, अगर इसको क्यू चार्ज दे दिया जाए और इसको अर्थ कर दिया जाए तो इसमें बहुत सिंपल हम ये बोलते हैं आफ्टर earthing इस पर चार्ज क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। That means all charges flows to the earth. ये आइसोलेटेड का केस होता है। इन द सेम वे यहां पर टोटल चार्ज क्यू है। बिफोर earthing अगर मैं इस पर charge distribution को थोड़ा समझाऊं तो ये कैसे होगा, इसमें हम जानते हैं कि इसके आउटर सरफेसेस पर जो चार्ज होगा वो टोटल चार्ज का हाफ हाफ हो जाता है, that means Q by two and Q by two. अब इसका अगर मैं इलेक्ट्रिक फील्ड डायग्राम बनाऊं तो इसके लिए इलेक्ट्रिक फील्ड डायग्राम कैसे बनेगा बिफोर earthing, वो इस तरह से बनेगा कि इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड इस प्लेट से लेफ्ट में पूरे स्पेस में बिखरी रहेगी और इस प्लेट के राइट में भी पूरे स्पेस में बिखरी रहेगी। मतलब एनर्जी जो है वो पूरे लेफ्ट और राइट के रीजन में दूर तक बिखरी हुई है। अब इसी एनर्जी को हमें मिनिमाइज करना है, मतलब फील्ड लाइंस को कम करना है। तो इसके लिए जैसे हम अर्थ करते हैं तो अर्थ से नेगेटिव चार्जेस इस प्लेट की तरफ फ्लो करने लगते हैं ताकि इस पर रखे हुए चार्जेस जो क्यू हैं उसको कम कर सकें, जिससे कि उसके विसिनिटी में जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो कम हो सके। तो धीरे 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 ये नेगेटिव चार्ज जाकर इसके चार्ज को ओवरऑल न्यूट्रलाइज कर देते हैं, जिससे कि प्लेट पे टोटल चार्ज जीरो हो जाता है।
तो इनके दोनों सरफेसेस पर भी जो चार्ज होता है वो जीरो हो जाता है। दैट मींस यहाँ पर नो इलेक्ट्रिक फील्ड, इधर भी कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं, इधर भी कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं, तो काहे बात की एनर्जी, इसमें एनर्जी इसकी जो टोटल थी वो गायब हो गई। अब हमने देखा पहले एनर्जी इतनी सारी थी, अब एनर्जी क्या हो गई, एनर्जी जीरो हो गई। वाह सर, बहुत अच्छा, बहुत मजा आया। अब इसमें जो पॉइंट हमें याद रखना है वो मैं यहाँ नोट बना के लिखता हूं। जैसे हमने देखा कि इसके दोनों सरफेसेस पे चार्ज जीरो जीरो हो गया, ये तो आइसोलेटेड प्लेट की बात है। इसी को जब हम दो प्लेट या तीन प्लेट में ले चलेंगे तब भी इसी, तब भी इसी पॉइंट का ध्यान रखेंगे कि जो पूरा सिस्टम है उसके प्लेट्स के आउटर मोस्ट साइड्स पे जो चार्ज होता है जीरो होता है, बिल्कुल वैसे ही जैसे कनेक्शन के पहले सिस्टम ऑफ प्लेट्स के आउटर सरफेसेस पर चार्ज हाफ हाफ होता था, पूरे सिस्टम का आधा इस पे आधा नहीं होता है, इस पे जीरो होता है। तो यहाँ पर चार्ज, यहाँ पर हम लिखेंगे charge becomes zero on outer surfaces of the system. और यही सबसे इंपॉर्टेंट बात है इस तरह के सवालों को सॉल्व करने के लिए। अब ये टेक्निक हम सीख लेंगे, इसको सिंपली लगाएंगे और इससे क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, एक और प्रॉब्लम लेते हैं। उस प्रॉब्लम में जाने से पहले थोड़ा सा इसका एनिमेशन देख लेते हैं, थोड़ी सी फील आ जाएगी अपने को। तो यहाँ पर इसका अगर मैं एनिमेशन दिखाऊं तो ये कुछ इस तरह से होगा। इसको हमने कनेक्ट किया, कनेक्ट करते ही ये जो हमारे पास नेगेटिव चार्जेस हैं इस प्लेट को ले जाके न्यूट्रलाइज कर चुके। दैट मींस इसकी टोटल एनर्जी क्या हो गई, टोटल एनर्जी जीरो हो गई। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन लेते हैं। हमारे स्क्रीन के सामने एक और क्वेश्चन है जिसमें दो प्लेट्स हैं, इसमें लेफ्ट प्लेट पे क्यू चार्ज है और राइट प्लेट पे कोई चार्ज नहीं है। तो अगर बिफोर earthing की बात करें, अर्थ करने के पहले, तो क्या चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन होगा? तो बहुत सिंपल है, ये चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन इसके लेफ्ट मोस्ट साइड में Q by two और राइट मोस्ट साइड में Q by two, और इसके साथ साथ चूंकि इस प्लेट पर टोटल चार्ज कंजर्व होना चाहिए तो इसके राइट साइड में जो चार्ज होगा वो Q by two और इक्वली इंड्यूस्ड चार्ज होगा minus Q by two right plate के इनर साइड। अब अगर इसको कनेक्शन के पहले हमने डिस्ट्रीब्यूशन तो कर ही लिया, इसका अगर हम एनर्जी डायग्राम बनाएं तो कैसा बनेगा? Energy diagram that means electric field diagram. तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस कहां कहां दिखेगी वो देख लेते हैं। इसमें भी इस राइट साइड के रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस दिखेगी, इसमें लेफ्ट वाले रीजन में भी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस दिखेगी बिफोर earthing.
और इस बीच वाले रीजन में भी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस दिखेगी। अब अर्थ करने पर क्या चेंज होगा देखते हैं। अर्थ करने पर यह होगा, मैं इन लाइंस को मिटा देता हूं। अर्थ करने पर ये जो हमारे पास क्यू चार्ज है, हमने अभी पढ़ा कि इस सिस्टम के आउटर मोस्ट साइड पर जो चार्ज होता है वो जीरो जीरो हो जाता है। तो जैसे हमने ये Q by two Q by two किया, इसकी जगह हमें कर देना है जीरो और जीरो। अब इसको सॉल्व करना है तो बहुत आसान है। ये जो टोटल चार्ज इस प्लेट पे Q है तो पूरा का पूरा चार्ज इनर साइड में आ गया और इक्वली इंड्यूस्ड चार्ज ये हो गया माइनस क्यू इस राइट प्लेट के इनर साइड पे, जब मैंने इसको अर्थ कर दिया, मीन स्विच को क्लोज कर दिया। तो हम क्या देखेंगे अब इस केस में अगर मैं इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस का डायग्राम बनाऊं तो मैं क्या देखूंगा कि इधर कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है राइट साइड में, लेफ्ट साइड में भी कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है, जो भी इलेक्ट्रिक फील्ड है वो इस हमारे बीच के रीजन में कंफाइन हो चुकी है। वाह सर बहुत बढ़िया, ये बात तय हो गई कि जो पूरी बिखरी हुई लाइंस थी दूर दूर तक वो ज्यादा एनर्जी कैरी कर रही थी क्योंकि ज्यादा वॉल्यूम ऑक्यूपाइड था। लेकिन यहां पर केवल बीच वाले वॉल्यूम में, बीच वाले सेगमेंट में इलेक्ट्रिक फील्ड है, साइड में गायब है। भले यहाँ पर चार्ज डेंसिटी बढ़ गई हो, यहाँ चार्जेस बढ़ गए हों, लेकिन वो कंफाइंड रीजन में होने से हमारी जो एनर्जी हो गई वो क्या हो गई, वो लिमिटेड हो गई। इसका मतलब हम ये बोल सकते हैं कि अर्थ ने इस प्लेट को माइनस क्यू चार्ज सप्लाई कर दिया। चलिए इसको फिर से हम एक एनिमेशन के थ्रू देख लेते हैं। तो जैसे मैंने इस स्विच को क्लोज किया, यहां पर हम देख सकते हैं कि इस पर minus minus charge minus Q और इस पर प्लस क्यू तो था ही सही, ऐसे चार्ज अरेंज हो गए। बहुत बढ़िया, आई थिंक सबको समझ में आ रहा होगा, सबको बढ़िया फील आ रहा होगा इस प्लेट्स के earthing की। आगे बात करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट में थोड़ा सा और टफ करते हैं। टफ क्या है, जब हमने एक बार सीख लिया तो बार बार उसी प्रिंसिपल को यूज करें और क्वेश्चन बहुत आसानी से सॉल्व होगा। तो फिर से इसमें बिफोर earthing वाला केस तो बहुत ईजी है। अर्थ करने से पहले यहाँ पे हमने दो दो earthing ले रखी है, यहाँ पर लेफ्ट प्लेट भी अर्थ है और सबसे राइट वाला प्लेट भी अर्थ है। अच्छा, इसमें एक चीज और दे रखी है क्वेश्चन में, इसका डिस्टेंस और इसका डिस्टेंस, एक का डिस्टेंस अगर लेफ्ट का डी लूं तो राइट का टू डी, बिकॉज ये क्वेश्चन में गिवन है। Distance between right most plate is double that between left most plate and middle. Right most plate और मिडिल के बीच का जो डिस्टेंस है इसके डबल है। बहुत बढ़िया। सबसे पहले बिफोर earthing चार्ज के डिस्ट्रीब्यूशन को देखेंगे तो कैसे होगा, केवल बीच वाले प्लेट पे चार्ज दिया गया है। तो इसमें हम जानते हैं कि आउटर मोस्ट साइड पर जो चार्ज होता है वो टोटल चार्ज का हाफ हाफ हो जाता है। तो बहुत बढ़िया, यहां पर फिर से क्यू बाई टू और यहां पर क्यू बाई टू। अब क्या करें सर, तो ये इधर Q बाई टू हो गया। अच्छा तो इस पर टोटल चार्ज जीरो है, दैट मीन्स इसमें चार्ज कंजर्वेशन से यहाँ माइनस क्यू बाई टू, तो इस साइड कितना आ जाएगा, तो इस साइड हमारा ये आ जाएगा, इसका इंड्यूस हो जाएगा क्यू बाई टू। अब इधर कितना होगा, तो इधर होगा again Q by two, because इस पर टोटल चार्ज क्यू होना चाहिए, और इस पर कितना होना चाहिए, तो इस पर minus Q by two, minus Q by two, ये प्लस क्यू बाई टू, ये ओवरऑल जीरो है, जीरो हो गया, जो कि पहले भी जीरो था, तो चार्ज कंजर्वेशन भी सेटिस्फाइड है। ये बिफोर earthing, अर्थ करने से पहले की सिचुएशन है। अब इस केस में भी देखेंगे अगर इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस को, तो इस बीच के रीजन में तो होगी ही होगी, साथ साथ साइड वाले रीजन में भी फील्ड लाइंस होगी। अब इसके बाद की सिचुएशन को अगर कंपेयर करें तो इसको सॉल्व करने के लिए चलते हैं, इसमें नेक्स्ट पेज पे इसको ले लेते हैं। तो यहाँ पर इसको थोड़ा साइड में किया और इसके बाद से हमने इसको सॉल्व, जब हमने इसको जोड़ दिया तब हमने क्या देखा कि इसके लेफ्ट मोस्ट साइड पे और राइट मोस्ट साइड पे हमने क्या सीखा था, चार्ज जो होता है वो जीरो जीरो करना है, यही सबसे मेन बात होगी। इसके बाद से क्या करूं, इसके बाद से इस पर तो मुझे मालूम ही नहीं कि कितना चार्ज आएगा कि जाएगा, तो हम वैसे नहीं सोचेंगे, हम ये सोचेंगे जिस प्लेट पे चार्ज मालूम है वहां से स्टार्ट करेंगे, उसके लेफ्ट साइड में हमें कुछ चार्ज अज्यूम करना होगा। तो लेट अस अज्यूम इस पर Q1 चार्ज हो गया और मिडिल प्लेट के राइट साइड में Q2 चार्ज। अब इस पर Q1 है तो इसके सामने माइनस क्यू वन इंड्यूस हो जाएगा, और इस पर अगर Q2 है तो इसके सामने माइनस क्यू टू इंड्यूस हो जाएगा। वाह, बहुत सिंपल है ये तो। अब क्या करें, अब हम एक बात जानते हैं, लेट्स से ये प्लेट ए है, ये प्लेट बी है और ये प्लेट सी है। अगर मैं तीनों के पोटेंशियल की बात करें तो एक का वी ए, दूसरे का वी बी और तीसरे का वी सी। वी बी तो कॉमन पोटेंशियल होगा। अगर मैं बी से ए के बीच के डिफरेंस की बात करूं और बी से सी के डिफरेंस की बात करूं, तो अगर मैं लिखूं VB माइनस वी ए और potential difference between VC, VB and VC की बात करूं तो VB माइनस वीसी लिख सकता हूं। अब ये दोनों पोटेंशियल डिफरेंस बराबर होंगे, ये कैसे सर? सर तो बहुत आसान है, ये दोनों ही अर्थ से कनेक्टेड हैं, यानी दोनों कॉमन पोटेंशियल सरफेस से कनेक्टेड हैं। दैट मींस यहां पर VA is equal to VC बोल सकते हैं। This implies that VA VB minus VA is equal to VB minus VC। बहुत बढ़िया। अब इसके पोटेंशियल डिफरेंसेस को कैसे इक्वेट करें या पोटेंशियल डिफरेंसेस कैसे लिखें, तो बहुत सिंपल है। इसके बीच में अगर मैं इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस ड्रॉ करूं तो कुछ ऐसी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस ले सकते हैं, और इसके बीच की ड्रॉ करूं तो कुछ ऐसी फील्ड लाइंस ले सकते हैं। अब यहां पर मैं बात करूं VB माइनस VA की, तो मैं लिखूंगा इसके बीच की electric field, let us assume कि ये टोटल इलेक्ट्रिक फील्ड E1 हो गई, तो यहां पर मैं लिखूंगा E one into ये डिस्टेंस ऑफ सेपरेशन जो कि डी था, याद करो, तो यहाँ पर ये आ जाएगा डी। अब इलेक्ट्रिक फील्ड को कैसे लिखे सर? तो हमें एक फॉर्मूला बताया गया है कि प्लेट्स के बीच में जो electric field, total electric field होती होगी वो सिग्मा बाय एप्सिलॉन नॉट होगी, जिसमें कि एक लेफ्ट प्लेट का कंट्रीब्यूशन होगा और दूसरा राइट प्लेट का इसका कंट्रीब्यूशन होगा। तो इसकी वजह से sigma by two epsilon naught और इसकी वजह से sigma by two epsilon. Means हम ऐसे लिख सकते हैं total electric field is equal to sigma by epsilon naught which is which is sum of sigma by two epsilon naught और इसका डबल। सिग्मा क्या है? सिग्मा है charge density on one surface. और इसी तरह से हम लिखेंगे तो इस सरफेस की अगर चार्ज डेंसिटी की बात करें तो इस पर चार्ज है Q1 अपॉन एरिया, ये चार्ज डेंसिटी हो गई, अपॉन एप्सिलॉन नॉट, तो ये टोटल सिग्मा हो गया। इसमें अगर दो से डिवाइड कर दें तो एक सरफेस का कंट्रीब्यूशन आ जाएगा और फिर से इसकी वजह से भी इतना ही आएगा, तो total Q1 upon A epsilon naught हम लिख सकते हैं into D. In the same way अगर मैं बात करूं VB माइनस वीसी की, तो इस रीजन में भी इसमें Q2 है और इस पर इस पर माइनस क्यू टू है, तो इसमें दोनों चार्ज सरफेसेस की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड राइट साइड आएगी और उसको ऐड कर देना है, मतलब एक की वजह से sigma by epsilon two epsilon naught और दूसरी की वजह से भी इतना, तो जो नेट हो गया वो sigma upon two epsilon naught. तो मैं ऐसे लिख सकता हूं उस राइट वाले प्लेट के लिए सिग्मा की value Q two upon A epsilon naught into, अब यहां पर डिस्टेंस डी नहीं है, यहां पर डिस्टेंस है टू डी। अब दोनों को इक्वेट कर देते हैं, तो इक्वेट करने से Q1 upon A epsilon naught into D is equal to Q two upon A epsilon naught into two D. अब इसमें इसको कैंसिल कर दिया, डी से डी कैंसिल हो गया, तो जो रिलेशन बना वो Q1 is equal to two Q two का रिलेशन बन रहा है। अब इसके साथ साथ एक और चीज हम देख सकते हैं, जो मिडल वाली प्लेट है इस पर जो टोटल चार्ज है वो Q1 प्लस क्यू टू के बराबर है, that means Q1 plus Q two is equal to Q है। एक इक्वेशन हमारे पास ये बन गई। अब Q1 की जगह सब्सटीट्यूट करें तो ये आ जाएगा three Q two is equal to Q, तो Q two is equal to Q by three. वाह सर मजा आ गया, बहुत ही बढ़िया। इसके बाद से Q1, Q1 की वैल्यू कितना आएगा, Q1 की वैल्यू आएगी टू क्यू टू के बराबर, which is two Q by three. अब हम फाइनल charge distribution की अगर बात करें तो इसको मैं साइड में ड्रॉ कर लेता हूं, ये किस प्रकार से होगा, तो ये कुछ ऐसा होगा।
कि इसके आउटर मोस्ट आउटर मोस्ट पे टोटल चार्ज मतलब चार्जेज जो होंगे वो जीरो होंगे। लेफ्ट मोस्ट प्लेट के इनर सरफेस पे जो चार्ज होगा वो माइनस क्यू वन होगा, ध्यान रखें, और Q1 की वैल्यू है two Q by three which is minus two Q by three. और इस इधर क्या होगा तो ये होगा टू क्यू बाई थ्री। फिर इसके राइट में क्या होगा तो उधर Q2 होगा और Q2 की वैल्यू कितनी है Q बाई थ्री, और इसके इनर सरफेस पर होगा माइनस क्यू बाई थ्री। अब अगेन हम देखेंगे कि यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस है वो इन्हीं बीच के रीजन्स में कन्फाइंड हो गई है और साइड के रीजन्स में गायब हो गई है। वाह, बहुत बढ़िया, एनर्जी का मेथड सीख लिया, एनर्जी के पर्सपेक्टिव से देख लिया, मजा आ गया। तो अगर ये हमने डिस्ट्रीब्यूशन देख ही लिया है तो थोड़ा सा इसके एनिमेशंस भी देख लेते हैं। तो जैसे हमने इन स्विचेस को क्लोज किया, ये चार्ज आए आए अर्थ से दोनों प्लेट पर आए, बीच में क्यू था, और ये रहा हमारा शानदार डिस्ट्रीब्यूशन। इसके साथ ही आई होप कि आपको ये टॉपिक बहुत अच्छे से समझ में आया होगा और बहुत फीलिंग के साथ आपको मजा आ गया होगा इस टॉपिक को समझने में। Thank you so much.